की यह किताब मास्टरी। अध्याय एक, परिचय। आज की दुनिया में हर कोई जल्दबाजी में है और किसी भी मुश्किल काम को करने के लिए वह आसान और कम समय लगने वाले उपाय ढूंढता रहता है। इसी दौड़ भाग में वह भूल जाता है कि किसी भी चीज़ में मास्टर यानी गुरु या एक्सपर्ट बनने के लिए समय लगता है। किसी भी चीज़ में एक्सपर्ट बनना सिर्फ किसी काम को पूरा करने की तरह नहीं है। यह एक जीवन भर चलने वाली प्रक्रिया है जिसमें आप हर रोज खुद को पहले से बेहतर करने का प्रयास करते हैं और देखते ही देखते आप उस चीज़ में बहुत अच्छे या एक्सपर्ट बन जाते हैं। अध्याय दो। एक्सपर्ट बनने के लिए टैलेंट की ज़रूरत नहीं, सिर्फ पहले से मौजूद मास्टरों के नक्शे कदमों पे चलने की ज़रूरत है। ज़्यादातर लोग मानते हैं लियोनार्डो दा विंची और मोजार्ट जैसे महान मास्टर्स पैदाइशी टैलेंटेड और जीनियस थे, जबकि असल में मास्टरी और पैदाइशी टैलेंट में कोई कनेक्शन नहीं है। आपको याद होगा कि आपके स्कूल में कई होशियार विद्यार्थी थे, लेकिन फिर भी आज उन्होंने कुछ विशेष हासिल नहीं किया, जबकि कई आम बच्चे अपने जीवन में काफी ऊंची बुलंदियों को छू जाते हैं। लेखक ने अपनी किताब में इस बात को एक रोचक उदाहरण के साथ समझाया है। लेखक कहते हैं कि चार्ल्स डार्विन के भाई सर फ्रांसिस गाल्टन अपने स्कूल के सबसे होशियार विद्यार्थी थे। उनका आईक्यू देखकर टीचर्स भी हैरान होते थे, जबकि डार्विन खुद एक एवरेज से विद्यार्थी थे। लेकिन आज हम डार्विन को सदी का सबसे बड़ा साइंटिस्ट मानते हैं। इस बात से ये साबित होता है कि मास्टरी इस बात पे निर्भर नहीं करती कि आप एक होशियार विद्यार्थी हो या साधारण, बल्कि इस बात पे करती है कि एक असाधारण और साधारण व्यक्ति ने इसे हासिल करने के लिए किस राह को चुना है। उसी राह की खोज इस किताब पे आकर रुकती है। लेखक कहते हैं कि कामयाबी पाने का वो रास्ता उन्हीं गलियों से गुजरता है जिससे दुनिया के महानतम मास्टर्स गुजरे थे। उन सबने अपनी पसंद की चीज़ चुनी, उस क्षेत्र में शिक्षा प्राप्त की, फिर खुले विचारों और पूरे मन से मास्टरी की राह पे चल पड़े। हालांकि मास्टरी की ये राह आसान नहीं थी, उन्हें भी कई उतार चढ़ाव का सामना करना पड़ा, पर वो सभी असफलताओं को सफलता की सीढ़ी बनाकर चलते रहे और अंत में मास्टर्स ऑफ मास्टर बन गए। उनके जीवन की ऐसी ही कुछ बातों के बारे में जानकर हम भी उनके जैसे सफल हो सकते हैं।
तो इसलिए ज़रूरी नहीं कि भगवान ने आपको सभी सुविधाओं के साथ पैदा किया हो या आपको एक होनहार आईक्यू से भरे दिमाग की भेंट दी हो, आप अपने दृढ़ता और इच्छा शक्ति से खुद को सफल बना सकते हो। अध्याय तीन। एक इंसान हर क्षेत्र में अच्छा नहीं हो सकता, लेकिन एक न एक क्षेत्र में मास्टर बनने की योग्यता जरूर रखता है। आपने अपने पेरेंट्स के कहने पे डॉक्टरी, इंजीनियरिंग या लॉ कर तो लिया, पर आपके मन में कोई और ही धुन बजती है। या कभी ऐसा हुआ हो कि किसी काम को करते हुए आपको लगा हो कि मैं इसे ही करने के लिए बना हूं, तो आपको जरूरत है अपने अंदर की उस आवाज़ को पहचानने की जो आपसे कह रही है कि हाँ, यही वो रास्ता है जिस पे चलकर आप शिखर तक पहुंच सकते हो। आजकल दूसरों के दबाव में अपनी अंदर की आवाज़ को सुनना बहुत ही मुश्किल है। दुनिया को खुश करने के लिए अक्सर हम भी दुनिया की भीड़ में शामिल हो जाते हैं, लेकिन हम ये भूल जाते हैं कि हर इंसान अलग है। जिस तरह बर्फ के दो टुकड़े एक जैसे आकार के नहीं हो सकते, उसी तरह हर इंसान अपने आप में अलग है। दुनिया के जैसे बनने के लिए अपने अंदर की असाधारण खासियत को दबाने से पूरी जिंदगी हम बस एक आम इंसान बनकर रह जाते हैं, जबकि हमारे पास खास बनने की क्षमता थी। हमारी ही तरह इतिहास के सभी महानायकों की जिंदगी में भी एक ऐसा पल आया था जब उनके लिए जिंदगी का मकसद बिल्कुल साफ हुआ कि वो किस कार्य के लिए बने थे। बस फिर क्या था, वो कहते हैं ना कि जहां चाह वहां राह, उन्हें रास्ता मिलता गया और वो चलते गए। लेखक ने लियोनार्दो डा विंची का उदाहरण देते हुए कहा कि उनके लिए वो खास क्षण तब आया जब वो रोज अपने पापा के ऑफिस से कागज सिर्फ इसलिए चुराते थे ताकि वो उन पे जानवरों का स्केच बना सकें। ठीक इसी तरह हम सबके जीवन में ऐसा ही एक खास क्षण आता है, बस हमें जरूरत है उस क्षण को पहचानकर अपने अंदर की आवाज़ को सुनने की। अपना कीमती समय और दिमाग दुनिया के साथ कदम से कदम मिलाकर चलने में न बर्बाद करते हुए अपनी क्षमताओं के साथ दुनिया से एक कदम आगे जाने में लगाएं। अध्याय चार। आपका लक्ष्य अपनी फील्ड की सभी छोटी मोटी बारीकियों को सीखना होना चाहिए। जब भी हम किसी नए काम को शुरू करते हैं तो हम चाहते हैं कि हमें ज़्यादा से ज़्यादा पैसे मिले या हम ऊंचे पद पे जाएं। लेकिन पैसा या पोजीशन से बढ़कर भी कई चीज़ें होती हैं, और वो है आपका अनुभव। अगर आज आपने कम पैसों से काम कर ज़्यादा सिखाने वाली नौकरी को चुना, तो कल यही अनुभव आपको अपनी फील्ड का जाना माना मास्टर बना देगा और आप मनचाहे पैसे या पद पर जा सकते हो।
सभी सफल महानियों ने ऐसा ही किया। अब अमरीकी मुक्केबाज फ्रेडी रोच को ही ले लीजिए। उन्होंने एक मुक्केबाजी सेंटर में बिना पैसों की नौकरी को चुना, लेकिन इस नौकरी में उन्हें वो चीज़ें सीखने को मिली जिसने उन्हें एक महान बॉक्सर बना दिया। इसी तरह डार्विन ने मेडिकल स्कूल और चर्च में मिली अच्छी खासी नौकरी को छोड़ के एच एम एस बीगल में बिना पैसों के नौकरी की। यहीं उन्हें पंछियों और पेड़ पौधों के बारे में करीब से जानने को मिला, जिससे प्रेरित होकर उन्होंने थ्योरी ऑफ एवोल्यूशन लिखा। बेंजामिन फ्रैंकलिन ने भी अपने पिता का अच्छा खासा व्यवसाय छोड़ के प्रिंटिंग प्रेस में नौकरी कर ली ताकि वो ये सीख सकें कि शब्द कैसे लिखे जाते हैं। इस बात से साबित होता है कि सभी ने अपने जीवन में पैसों से ज़्यादा ज्ञान को महत्व दिया, जिसके कारण वो सफल हुए। इसलिए जब भी आप पहली नौकरी के बारे में सोचें तो ये देखें कि कहाँ आपको सीखने का माहौल ज़्यादा मिलेगा। अध्याय पाँच। कुछ भी सीखने के लिए एक मास्टर का होना बहुत ज़रूरी है जो कि आपको सीखने का सही तरीका बताए। किसी हुनर को सीखने का रास्ता बहुत उतार चढ़ाव से होकर गुजरता है। जब हम खुद से कोई नया काम या नई चीज़ सीखने की कोशिश करते हैं, तब भी हम कामयाब तो ज़रूर हो सकते हैं, लेकिन उस कामयाबी को हासिल करने में हमारा बहुत समय बर्बाद हो जाता है, क्योंकि खुद सीखने में हम कई ऐसी गलतियां कर बैठते हैं जो हमारा समय बर्बाद कर देती है। जब हम किसी मास्टर के साथ जुड़ते हैं, तब हमारे सीखने का सफ़र आसान हो जाता है, क्योंकि वो अपने जीवन में की गई गलतियों और अनुभवों से हमें वो अनमोल सीख देते हैं जिसे खुद से प्राप्त करने में हमें बरसों लग सकते हैं। शिष्य बनने के इस सफ़र से गुरु और शिष्य दोनों फायदे में रहते हैं। जहां एक तरफ शिष्य को गुरु से सीख मिलती है, वही दूसरी तरफ गुरु शिष्य के जरिए अपने सपने और कला को आगे बढ़ते हुए देखता है। लेकिन चाहे जो भी हो, एक शिक्षक के बिना सफलता की राह दिशाहीन होती है। लेकिन ऐसा जरूरी नहीं है कि शिष्य अपने गुरु के ज्ञान की सीमा में बंधा रहे। शिष्य अपनी इच्छा शक्ति से गुरु से भी आगे निकल सकता है। जैसे कि अलेक्जेंडर ने अपने गुरु एरिस्टोटल की शिक्षा में अपनी सूझबूझ को मिलाकर विश्वविजय हासिल कर ली थी। इसी तरह इतिहास में कई ऐसे गुरु शिष्य के उदाहरण मिलेंगे जिसमें कि शिष्य ने गुरु के आशीर्वाद से सफलता की बुलंदियों को छू लिया है। इसलिए अपना लक्ष्य तय करने के बाद सबसे पहले एक ऐसा गुरु तलाश करें जो आपको अपने सारे गुण सिखा दे, पर साथ ही साथ ये भी याद रखें कि आपकी असली कामयाबी अपने गुरु जैसा बनने में नहीं बल्कि उनसे आगे निकलने में है।
अध्याय छः। जीवन में नए प्रयोग करने की हिम्मत रखें। जैसा कि लेखक ने बताया कि हमारा लक्ष्य अपने मास्टर से भी आगे निकलने का होना चाहिए, लेकिन सवाल ये उठता है कि वो कैसे होगा। लेखक कहते हैं कि अपने गुरु से सारे गुण सीखने के बाद आप अपने सोचने का दायरा बढ़ाएँ ताकि वो हर असंभव को संभव करने का तरीका खोज निकाले। अपने दिल और दिमाग को एक बच्चे जैसा सवालिया बना ले, वो बच्चा जिसके लिए कोई चीज़ नामुमकिन नहीं, जो हर बात में सवाल पूछता है। क्योंकि जब हम बड़े हो जाते हैं तो समाज और दुनियादारी के चक्कर में अपने अंदर के बच्चे को भुला देते हैं और बस अपने द्वारा बनाए हुए दायरे में सीमित हो जाते हैं। इस बात का सबसे बड़ा उदाहरण है पियानो वादक मोजार्ट। हुआ यूँ कि एक दिन मोजार्ट के मन में आया कि वो रोज रोज एक ही लय में पियानो बजाकर बोर हो गए हैं और कुछ नया बजाना चाहते हैं। उन्होंने अपनी एक नई धुन बनाई और बड़ी ही दिलेरी से अपने सबसे बड़े शो में उसे पेश किया। लोगों ने इस धुन को बहुत पसंद किया और आज भी वो पियानो की दुनिया के मास्टर माने जाते हैं। इसलिए अपने अंदर के सभी डर, किंतु परंतु को भुलाकर अपनी क्षमताओं को नई उड़ान भरने दें। अध्याय सात। अपनी समस्याओं को दूर करने के लिए अपने सोचने का नजरिया बदले। कौन ये नहीं चाहेगा कि वो अपनी हर समस्या को खुद ही आसानी से दूर कर सके। आपको लगता होगा कि ऐसा करना बहुत ही कठिन होगा, पर ऐसा नहीं है। इंसानी दिमाग क्षमताओं का धनी है, बस जरूरत है उन क्षमताओं को पहचान के उन्हें निखारने की। आप जितना अपने दिमाग को खुले विचारों के समुद्र में बहने देंगे, उतना ही आपका दिमाग इनोवेटिव और नए तरीके से सोचने लगेगा। ऐसा बार बार करते रहने से दिमाग को ऐसा करने की आदत हो जाएगी। इंसानी दिमाग पे हुए एक स्टडी के अनुसार अगर हम किसी काम को दस हजार से ज़्यादा घंटों के लिए कर लेते हैं तो हमारा दिमाग खुद ही उस काम के प्रति अधिक जागरूक हो जाता है और उसके बारे में एक नया नजरिया बन जाता है। इसलिए ये सोचकर हार न मान लें कि लोग पैदाइशी इनोवेटिव होते हैं या उनके दिमाग का लेवल कुछ अलग होता है, बल्कि अपने दिमाग को भी हर सिचुएशन में किसी और नज़रिए से सोचने के लिए प्रशिक्षित करें। अध्याय आठ। अपने काम में इतने माहिर बने कि वो आपके दिमाग और शरीर का हिस्सा बन जाए। जब आप किसी कार्य को करते हैं तो पहले आपका दिमाग उसके बारे में सोचता है और फिर शरीर को वो कार्य करने का आदेश देता है। लेकिन जब हम किसी काम को बार बार करते हैं तो वो हमारे दिमाग में फिट हो जाता है और दिमाग को सोचने की जरूरत नहीं पड़ती, शरीर अपने आप काम करने लगता है।
इससे आपका समय बचता है और आपका दिमाग आगे कुछ और सोचने के लिए खाली रहता है। जैसे कि चेस मास्टर बॉबी फिशर ने चेस की इतनी प्रैक्टिस की कि उन्हें गेम के दौरान हर चाल के बारे में नहीं सोचता पड़ता था, जिससे कि उन्हें गेम में प्लानिंग करने का समय मिल जाता था। लेखक कहते हैं कि मास्टरी का सही मतलब ये है कि आप जिस फील्ड के मास्टर हो उस काम को करने के लिए आपके माइंड और शरीर का एक ऐसा अनोखा तालमेल बन जाए कि उस काम को करते रहने के लिए आपको सोचना ना पड़े, बस दिमाग ने कहा और शरीर ने कर दिया। अध्याय नौ सारांश। मास्टरी का असल मतलब ये है, आपके दिमाग और शरीर ने एक हो के उस कार्य को करना सीख लिया है और वो आपकी रोजमर्रा की आदत जैसे आपका हिस्सा बन गया है। ये बुक हमें ये बताती है कि कैसे हम अपने अंदर की आवाज़ को सुनकर अपनी पसंद का कार्य करना चाहिए और उस कार्य से जुड़े अनुभव को सीखने के लिए कैसे अपना मास्टर ढूंढ सकते हैं। इसके साथ ही साथ ये भी बताया गया है कि कैसे हम इतिहास और वर्तमान के मास्टर्स से प्रेरणा लेकर अपनी राह को और आसान बना सकते हैं।